सिर्फ एक चम्मच हर रोज खाने से दिमाग होगा तेज, हड्डियां होंगी मजबूत और बीमारियां रहेंगी कोसों दूर। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे कुछ नया। जाती जाती ठंड में हम बना लेते हैं एक ऐसी रेसिपी जिसको खाकर दोस्तों आपकी इम्यूनिटी बेहतर बनी रहेगी और आप बीमार नहीं पड़ोगे बदलते हुए मौसम में। तो बदलते हुए मौसम के लिए आज हम रेसिपी बना रहे हैं लाजवाब और बहुत ही बढ़िया, खाकर भी आपको मज़ा आ जाएगा। तो चलिए बना लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक लीटर दूध। कढ़ाई में डालकर इसे गर्म होने के लिए रख देते हैं। अब लेना है आपने एक कोई सूखा नारियल। अब लेना है एक बर्तन में आपने एक लीटर के करीब पानी, खुला बर्तन हो आपका, और इसमें डाल लेते हैं। ये है सूखा हुआ नारियल, ये पंसारी की दुकान से आपको इजीली मिल जाएगा। तो इस तरह से आपने पानी में डाल लेना है। पहले तो आप इसको साफ़ कर लें। साफ़ करने के बाद इसको छोड़ दे पानी में और एक दो बार इसे डुबा कर देख ले, फिर ये अपनी मर्जी से जब ऊपर आएगा ना, उसका ध्यान रखना है आपने। ये मैं क्यों कह रही हूँ, ये मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। तो जो सतह इसके ऊपर है उसका आप ध्यान रखें। अब इसको निकाल लेते हैं। निकालने के बाद दोस्तों आपने इसको कपड़े से साफ़ कर लेना है। कपड़े से साफ़ करके दोस्तों आपने जो ऊपर वाली सतह थी वहाँ पर चाकू से कट लगाना है। इस तरीके से स्क्वायर पीस में आप इसे काट लें और जो ये काटेंगे ना आप, इसको भी ध्यान से रखना है। ये नहीं है कि बार बार इसमें चाकू मारते रहें, बस एक ही लाइन में आपने काटना है और इसको ध्यान से निकालना है। ये मैं क्यों कह रही हूँ ये मैं अभी आपको बताऊंगी। तो इस तरीके से बड़े ध्यान से आपने इसमें होल बनाना है, ये निकाल लें। अब क्या करेंगे दोस्तों, अब इसमें लेना है बादाम। बादाम मैं ले रही हूँ यहाँ पर सौ ग्राम के करीब मेरे बादाम हैं। बादाम कम ज़्यादा हो सकते हैं, वो आपके सूखे नारियल के ऊपर भी डिपेंड करेगा और बादाम के ऊपर भी डिपेंड करेगा। कई बार बादाम का साइज बड़ा होता है और नारियल का साइज भी कम ज़्यादा हो सकता है, तो उस हिसाब से हम बादाम लेंगे। यहाँ पर दोस्तों मैंने ली है खसखस। खसखस को पॉपी सीड भी बोला जाता है। हड्डियों के लिए मेन होती है खसखस। खसखस को जब आप खाते हैं आपकी हड्डियाँ मजबूत बनती हैं, साथ ही साथ दिमाग भी बहुत तेज होता है और आँखों के लिए भी बहुत बढ़िया है। हमारे शरीर के लिए खसखस बहुत ही बढ़िया चीज़ है, इसे हमें ज़रूर खाना चाहिए। गर्मी हो या सर्दी, हर मौसम में इसका सेवन आप कर सकते हैं। 50 ग्राम के करीब मैंने खसखस ली है। खसखस भी आपकी साफ़ होनी चाहिए। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसको डालना है आपने इस नारियल में। नारियल में कैसे डालेंगे, अगर आप ऐसे ही डालोगे इसको चम्मच से तो ये गिर सकती है, तो ना गिरे इसके लिए हम यहाँ ले लेते हैं इस तरह का कोई भी कीप आपके घर में हो, ये ले लें, ये किसी और गैजेट के साथ आप इसमें डाल सकते हैं या थोड़ा-थोड़ा करके चम्मच से भी डाल सकते हैं, या फिर आप पॉलीथीन में होल बनाकर भी डाल सकते हैं इसमें खसखस। तो मैंने खसखस इसमें भर ली है। खसखस भरने के बाद इसमें डालेंगे बादाम। बादाम जितने भी आपके इसमें आए वो डाल लें। पहले आधे बादाम लें, उसके बाद मैंने एक और चीज़ लेनी है। ये है दोस्तों सफ़ेद मिर्च। आप इसकी जगह काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। जो सफ़ेद मिर्च होती है हमारी आँखों के लिए बहुत ही बढ़िया है। जब आप इसका सेवन करेंगे और इस रेसिपी में करेंगे तो आपकी आँखें बहुत ही स्वस्थ रहेंगी, आपकी आँखों की रोशनी कमज़ोर नहीं होगी। और जिन लोगों की आँखों की रोशनी कमज़ोर है उनको भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। 10 से 15 दिन में आँखों की रोशनी तेज़ होना स्टार्ट हो जाएगी। तो ये इस तरह से आपने भूरी मिर्च लेनी है। इसको सफ़ेद मिर्च भी बोला जाता है, WHITE PEPPER, और भूरी मिर्च भी इसको बोला जाता है। तो वो इसमें डाल लें। ये लगभग एक टीस्पून है, छोटा चम्मच ही लेंगे, क्योंकि अगर आप इस मिर्ची की मात्रा ज़्यादा करेंगे तो ये थोड़ा सा तलक बन सकता है। वैसे आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी गर्मियाँ आ रही हैं तो इसकी मात्रा थोड़ी सी कम ही रखें। तो ये मैंने डाल दी है। अब दोस्तों इसमें आठ से दस आपने हरी इलायची भी डाल लेनी है। हरी इलायची हमारी सेहत के लिए बहुत बढ़िया होती है, गले में इन्फेक्शन नहीं होता, आवाज़ भी अच्छी होती है और काफ़ी टेस्टी भी बन जाएगी आपकी ये रेसिपी। अब इसमें ऊपर से भी भर लेते हैं बादाम। बादाम जितने आए आप उतने ले लीजिए। ये बादाम मैंने भर लिए हैं। अब आपने जो मैंने ये पीस निकाला था इसमें से, यानी इसका ढक्कन निकाला था, वो आप इसमें फिट कर दे दोबारा से। तो इसलिए मैं कह रही थी कि आपने इसको बड़े ही ध्यान से काटना है। अब चलते हैं गैस पर। गैस पर जो हमने दूध रखा हुआ है उसमें इस नारियल को डाल लें। डालना कैसे है, ये साइड इसके ऊपर रखनी है जहाँ पर कट लगा हुआ है, नहीं तो दूध अंदर जा सकता है। दूध अंदर नहीं डालना है इसमें, बिल्कुल बाहर से हमने इसको सिम गैस पर पकाना है आधा पौना घंटा। तो इस तरीके से आपने डालना है और ये साइड ऊपर ही रखें। मैंने पानी में इसलिए डुबा कर देखा था ताकि ये अपनी शेप जहाँ इसने लेनी है वो ले सके। तो इसी तरीके से पानी में डूब रहा था, इसी तरह से ये दूध में डूबेगा। तो इस तरह से करते हुए दूध इसकी साइड में डालते हुए इसको आपने पकाना है। कम से कम आप 40-45 मिनट इसको पकाएं सिम गैस पर। तो देखिए दोस्तों 40 से 45 मिनट के बाद दूध भी थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है और ये भी अच्छे से पक गया है, बिल्कुल अच्छे से हो गया है। अब इसको निकाल लेते हैं। आपने बिल्कुल भी जल्दी नहीं करनी है इसको निकालने में, 40 से 45 मिनट ज़रूर इसको पकाएं। ऐसा करने से क्या होगा, जो हमने अंदर खसखस और बादाम डाला है और ये नारियल है, इसकी तासीर चेंज हो जाएगी। तो अब हम इसको बदलते मौसम में बना रहे हैं तो हमें तासीर गरम-गरम ज़्यादा नहीं चाहिए, मतलब मीडियम सी इसकी तासीर होनी चाहिए। ऐसा हम इसको बना लेते हैं दूध में डालकर। तो इस तरीके से आपने इसको निकाल लेना है। अब जो ये दूध बचा है इसका आप मावा निकाल सकते हैं या फिर मिठाई वगैरह बना सकते हैं या फिर इसका शरबत बना सकते हैं या फिर आइसक्रीम जमा सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन हैं हमारे पास। इसको बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है, ना ही ये ख़राब हुआ है।
और अगर आइसक्रीम वगैरह नहीं बनाना चाहते इसकी तो ऐसे ही इसको पी भी सकते हो या फिर चाय में भी डाल कर ले सकते हो। तो इस तरीके से आपने इसका यूज़ कर लेना है। अब देखते हैं अपने नारियल को। नारियल देखिए, साफ़ कर ले इसको अच्छे से कपड़े से। कपड़े से साफ़ करके आपने इसका ढक्कन हटाकर इसमें से जो सामान हमने इसमें डाला था वो निकाल लें सारा, या फिर आप काट लीजिए इसको बीच में से, वो इजीली निकल जाएगा। देखिए बीच में से काट लें इसको और इसके भी छोटे छोटे पीस कर लीजिए। इसका भी हम यूज़ अभी करेंगे, तो इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। दोस्तों दूध में डालकर देखिए कितना इजीली ये कट रहा है और इसकी तासीर भी चेंज हो चुकी है। तो इस तरीके से आपने छोटे छोटे पीस इसके कर लेने हैं। ये हो गए हमारे छोटे छोटे पीस। अब इसको डालते हैं एक मिक्सी जार में। मिक्सी जार में दोस्तों आपने वो सारा मटेरियल भी डाल लेना है जो हमने बादाम और खसखस ली थी, वो भी आपने इसमें डाल लेनी है। तो ये डाल लिया है। अब इसमें डालेंगे एक टीस्पून सौंफ। सौंफ जो होती है हमारी हड्डियों को भी मजबूत बनाती है और आँखों के लिए बेहतरीन है, शरीर में ठंडक पहुंचाती है। तो इस तरीके से आपने सौंफ लेनी है। सौंफ की मात्रा थोड़ी सी आप बढ़ा भी सकते हैं यदि पसंद करते हैं। कई बार बच्चे इसको नहीं खाते तो इसलिए मैं थोड़ा सा कम डाल रही हूँ सौंफ को। तो डालकर दोस्तों आपने इसका पाउडर बना लेना है। पाउडर बनाकर दोस्तों आपने देखिए इस तरह से हमारा पाउडर बन गया है। इसको निकाल लेते हैं एक बाउल में। बाउल में निकालने के बाद भी दोस्तों हम इसमें दो चीज़ें और ऐड करने वाले हैं, जिससे आपकी ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी बन जाएगी और टेस्टी भी बनेगी। ये तो हो गया हमारा पाउडर। अब ये मैंने लिया है, ये है गुलाब की पंखुड़ियाँ। जैसे गुलाब के फूल होते हैं, सूखी हुई पंखुड़ियाँ, या तो आप घर पे सुखा सकते हैं इनको, या फिर पंसारी की दुकान पे ये भी इजीली मिल जाती हैं सूखी सुखाए। तो आपने इनको पहले थोड़ा सा धूप में रखना है। धूप लगाकर दोस्तों आपने इसकी पत्तियाँ पत्तियाँ लेनी है, यानी इसकी पत्तियाँ पत्तियाँ छांट ले, एक मुट्ठी बहुत है इसकी पत्तियों की। अब इसको डाल लेना है आपने मिक्सी जार में और साथ में डालेंगे ये है धागे वाली मिश्री। धागे वाली मिश्री आंखों के लिए बहुत बढ़िया बेहतरीन काम करती है। तो आपने इस तरह से धागे वाली मिश्री ही लेनी है, वो पूजा वाली मिश्री होती है जो, वो नहीं लेनी है, धागे वाली मिश्री ही लेनी है। इसमें धागा होता है और इस तरह से ये बंधी सी होती है। अब आपने पहले इसको कूटना है ताकि हमारी मिक्सी ख़राब ना हो जाए, तो आपने इसको थोड़ा सा कूट लेना है। कूट कर ही दोस्तों आपने इसका पाउडर बनाना है। अब मिक्सी में हमने गुलाब की पखड़ियाँ डाली हुई थी, उसके साथ ही आपने ये मिश्री डाल लेनी है। मिश्री दोस्तों आप अपने टेस्ट के अनुसार भी ले सकते हैं, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। दोनों को पीस लेते हैं। पाउडर सही ये हमारा बन गया है बिल्कुल बढ़िया तरीके से। अब आपने इसको छानना नहीं है, आपने इसको ऐसे ही पाउडर में मिक्स कर देना है जो हमने पहले बना कर रखा था। मिक्स करने के बाद लो जी हमारी रेसिपी ये हो गई है तैयार। अब आपने इसका सेवन कैसे करना है और कब करना है, जैसे बड़े लोग होते हैं, पंद्रह साल के ऊपर के जितने भी बच्चे हैं बड़े हैं, सबने एक चम्मच इसका सेवन करना है। और जो छोटे बच्चे होते हैं उनको आधे चम्मच का सेवन करना है। यानी जैसे चार से ऊपर के बच्चे होते हैं पंद्रह साल तक के, उनको आधे चम्मच का सेवन करना है। सेवन कैसे करना है? या तो आप इसको ऐसे ही ले लें फाकी की तरह, या फिर आप इसको दूध में घोल कर भी ले सकते हैं, वो आपकी इच्छा है जैसे भी आप लेना चाहते हैं। एक और मैं टेस्टी तरीका आपको बताती हूँ कैसे आप ले सकते हैं। जैसे ही आप दूध उबालने रखते हैं गैस पर, तो उस दूध में आप इसका एक चम्मच डाल लीजिए और इसको पका लें। पका कर दोस्तों बिना छाने दूध को आपने सेवन करना है। इतनी बढ़िया रेसिपी बनी है, पीने में दोस्तों टेस्टी लगेगी और आपको फ़ायदे भी भरपूर मिलेंगे। हड्डियाँ भी मजबूत होंगी, इससे आंखें भी तेज होंगी और शरीर में जो थकावट बनी रहती है वो नहीं होगी। अभी जैसे बच्चों के एग्ज़ाम टाइम है तो आप उनको दे सकते हैं और रिलैक्स फील करा सकते हैं। इसको खाकर उनके अंदर एनर्जी भी आएगी, इम्यूनिटी भी बढ़ेगी, हड्डियाँ भी मजबूत बनेगी, आंखों पर असर नहीं होगा, बल्कि आंखें जो कमज़ोर हैं वो भी तेज होंगी। तो काफ़ी फ़र्क पड़ेगा आपको इस रेसिपी को लेकर। तो मेरी तो यही सलाह है, जिस भी घर में बच्चे पढ़ते हैं या ना भी पढ़ते हों, सबने इसका सेवन करना है, बनाकर रख लेना है इसको और इसका सेवन कर लें। सर्दियों में हम इस रेसिपी को दूसरे तरीके से बनाते हैं, वो भी मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी अगली आने वाली सर्दियों में, लेकिन फ़िलहाल के लिए ये बेहतर रेसिपी है। तो इस तरीके से आपने इस रेसिपी को तैयार करना है और घर में आप स्टोर करके रख सकते हैं। डेढ़ से दो महीना ख़राब नहीं होगी ये रेसिपी। और इस पाउडर को दोस्तों आप एयर टाइट कंटेनर में डालकर रख लें, तो इसका सेवन करें। आप सुबह भी सेवन कर सकते हैं इसका, दूध के साथ, खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं, या फिर रात को जब आप सोते हैं तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया रेसिपी है आज की, तो इस तरीके से आप रेडी करें। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक धन्यवाद।